Welcome friends, GL master YouTube channel पर आप लोगों का स्वागत है। मैं हिंदी में थोड़ा थोड़ा बात करने का कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि मेरा कुछ मेंबर्स का डिमांड है कि हिंदी में वीडियो बनाओ, हिंदी में वीडियो बनाओ, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि मैं हिंदी भाषी नहीं हूँ, मेरा हिंदी लैंग्वेज उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है क्योंकि मैं हिंदी भाषी नहीं हूँ और थोड़ा थोड़ा कोशिश कर रहा हूँ। अगर कोई गलती होगा तो माफ़ कर देना, मैं पहले से ही माफ़ी चाहता हूँ, ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं बोल लूँगा, ठीक है। तो आज का जो मैच है एफ टी वर्सेस जो एम यू का मैच, उसका स्कोर कार्ड हम लोग आपके पास आप लोगों के पास लाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप लोग धैर्य धरकर देखिए और कोशिश कीजिए टीम बनाने की, ठीक है। जो स्कोर कार्ड है प्रीवियस ईयर स्कोर कार्ड, वो बहुत अच्छा है और हम लोगों का टीम बनाने के लिए बहुत हेल्प मिलेगा, तो इसलिए आप लोग पूरा वीडियो देखना, ठीक है। तो चलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ एफ टी और एम यू का स्कोर कार्ड लाने का, ठीक है। पहले मैं आ, कुछ बात बताना चाहता हूँ कि ये मैं जो मैच है ये मैच रिस्की हो सकता है क्योंकि दोनों जो टीम है एफ के और एम यू दोनों ही स्ट्रांग है, आ, तो इन्वेस्टमेंट थोड़ा कम ही रखना आ, क्योंकि दोनों ही स्ट्रांग टीम है, कोई आ, आ, भी कुछ भी कर सकता है, तो इसलिए थोड़ा इन्वेस्ट कम करना। पहला मैच है ठीक है, लेकिन इन्वेस्टमेंट थोड़ा कम ही रखना, ठीक है। और मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है कमेंट कमेंट्स पर जान बता दीजिएगा, कमेंट्स कर दीजिएगा। और लाइक तो बनता है, और लाइक शेयर कर कीजिए। और मेरा जो टेलीग्राम चैनल है GL Master, वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वो लिंक है, वो लिंक जा, को जाकर आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन के लिए कर लीजिए, GL Master जो टेलीग्राम चैनल है, ठीक है। और देखिए पहले मैं एम यू टीम का सोर्स स्कोर कार्ड ला रहा हूँ। पहले एम यू टीम पहले बैट किया था, देखिए परफॉर्मेंस देखिए, सुरेश सिल्वा और रोशन सिल्वा ओपन किया था और उसके साथ साथ दमियान फर्नांडो आया था वन डाउन पर, जीरो रन पर आउट हो गया था। सिहान पेरेरा सात रन, बड़ा बॉल बड़ा बॉल में सत, सात रन। हिरी हिरतीना देखिए देखिए टी हिरतीना दस बॉल पर बाईस रन। स्टीफन जयासेकरा सात बॉल पर नौ रन। सिहान पेरेरा नौ बॉल पर सात रन। और त्रिशन अरुमा देखिए सात बॉल पर पाँच रन। उसके बाद देखिए एहसान राणा सिंह जीरो रन, ज्ञान सिल्वा जीरो रन और आर थिलंका देखिए जीरो रन, ठीक है। तो टोटल स्कोर किया था दस विकेट खोकर नाइन्टी रन टेन ओवर पर, ठीक है, नब्बे रन। तो इसका जो बैटिंग बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लीजिए, बॉलिंग बॉलिंग परफॉर्मेंस में देखिए रोशन सिल्वा है, दो ओवर लगभग बॉल किया था, एक तो सोलह रन दिया था, कोई विकेट नहीं मिला था। राणा सिंह एहसान देखिए, राणा एहसान राणा सिंह देखिए दो ओवर पर छः रन देकर एक विकेट लिया था। थरिंदु हिरतीना देखें देखिए दो ओवर पर पंद्रह रन देकर दो विकेट लिया था। सुरेश सिल्वा कोई विकेट नहीं मिला, स्टीफन जयसेकरा कोई भी विकेट नहीं मिला, लेकिन सभी प्लेयर दो दो ओवर का बॉल कर ले किया था, ठीक है। इसलिए आप लोग को समझ में आना चाहिए कि ये जो पांच प्लेयर है वो छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो और अदर स्कोर कार्ड देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर भी पहले बैटिंग किया था रोशन सिल्वा, सूरज सिल्वा, देखिए दोनों ही इंपॉर्टेंट है, पैंतीस और बाईस। और दमिनो दामिया दामियान फर्नांडो देखिए पाँच, सेहन पेरेरा छः छः बॉल पर दस रन। और टी हिरतीना देखिए इंपॉर्टेंट है, मिडिल ओवर पर बैटिंग के लिए आ रहा है और दो ओवर बॉल की कर रहा है, तो कंप्लीट दो ओवर बॉल कर रहा है, तो इसलिए ये भी इम्पोर्टेंट हो सकता है, ठीक है। और टोटल एक सौ नौ रन बनाया था तीन विकेट खोकर। देखिए बॉलिंग परफॉर्मेंस देखिए, देखिए बॉलिंग परफॉर्मेंस क्या था। रोशन सिल्वा देखिए ओपन कर रहा था, एक एक ओवर चार रन देकर कोई विकेट नहीं मिला था और ओवर नहीं किया था। ऐसा राणा सिंह ने दो ओवर पर दो विकेट, टी हिरतीना देखिए दो ओवर पर चौदह रन देकर कोई विकेट नहीं मिला। स्टीफन जयसेकरा दो ओवर पर चौदह रन एक विकेट। सुरेश सिल्वा देखिए ओपन कर रहा था, दो ओवर पर तीन विकेट लिया था, सोलह रन देकर। ज्ञान सिल्वा देखिए एक ओवर पर आठ रन आठ रन कोई विकेट नहीं मिला था, ठीक है। और स्कोर कार्ड देख लेते हैं। देखिए जो टीम मैच आज होने जा रहा है वो दोनों जो टीम है एफ टी और एम यू दोनों का ही स्कोर कार्ड लाया हूँ, आप लोग देख लीजिए। पहले एफ टी का स्कोर कार्ड देख लेते हैं। एफ टी पहले बैटिंग किया था, कितना रन बनाया था देखिए एक सौ तैंतीस, ठीक है, वन थर्टी थ्री, छः विकेट खोकर। पहले देखिए जैन नगबी और आमिर शरीफ दोनों ओपन कर रहा है और दोनों दो ओवर का कंप्लीट बॉल बॉलिंग भी किया करेगा, ठीक है। इसलिए ये दोनों बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए मोहम्मद इमरान भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग किया करेगा और बहुत हार्ड हिटर है, इसलिए इसको भी टीम पर रखना चाहिए, ठीक है। उसके बाद मोहम्मद जावेद दो रन, बिलाल हमीद देखिए सत्रह रन, फहद बकर देखिए जीरो रन, हसन जामिल आठ रन, जहीद चीमा देखिए तीन रन, ठीक है। तो इसका इस टीम का बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लीजिए। देखिए एम यू भी टीम एम यू टीम भी खूब बहुत ज़्यादा वीक नहीं है, दोनों ही लगभग सेम है, तो इसलिए बोल रहा था कि इन्वेस्टमेंट थोड़ा कम ही रखना, ठीक है। तो इसके बाद देखिए सूरज सिल्वा बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बत्तीस बॉल बॉल पर इक्यानबे रन बनाया था, फिफ्टी वन। रोशन सिल्वा जीरो रन पर आउट हो गया था। सिरान पेरेरा चार बॉल पर बारह रन, स्टीफन जयसेकरा दो रन, I Fernando zero run, nine Perera Neon Perera देखिए सोलह बॉल पर पच्चीस रन, एहसान राणा सिंह देखिए दो बॉल पर जीरो रन, ठीक है। तो एफटी का बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लीजिए। अमीर शरीफ देखिए ओवर ओपन कर रहा था, बिलाल हमीद सॉरी आमिर शरीफ देखिए दो ओवर पर सत्ताईस रन देकर एक विकेट, बिलाल हमीद देखिए दो ओवर पर तेरह रन दो विकेट, जहीद चीमा देखिए दो ओवर बाईस रन एक विकेट, सुलेमान हकीमी देखिए दो ओवर पर एक ग्यारह रन देकर एक विकेट, फहद बकर कोई विकेट नहीं मिला था, मोहम्मद इमरान को कोई एक विकेट नहीं मिला था, एक एक ओवर को बॉल किया था, ठीक है। तो ये था तो ये था स्कोर कार्ड एम यू का। आ, उसके बाद एफ टी जो टीम था उसका स्कोर कार्ड हम लोग कुछ देख लेते हैं, ठीक है। तो पहले देखिए एफ टी पहले बॉलिंग किया था, बी यू की टीम के साथ खेला खेल हुआ था। तो यहाँ देखिए बॉलिंग परफॉर्मेंस देखिए, बिलाल हमीद एक विकेट, दो ओवर एक ग्यारह रन देकर, आमिर शरीफ देखिए दो ओवर पर ग्यारह रन दो विकेट, जाहिद चीमा दो ओवर पर सत्रह रन देकर एक विकेट, सुलेमान हाकिमी दो ओवर पर चौबीस रन देकर जीरो विकेट, जैन नकवी दो ओवर पर पाँच रन देकर तीन विकेट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ओपन कर रहा था तो कैप्टन वाइस कैप्टन तो बनाना ही चाहिए, ठीक है, याद रखना। उसके बाद इसका बैटिंग परफॉर्मेंस देखिए, आमिर शरीफ जैन नकवी ओपन कर रहा है, दो दो ओवर का बॉलिंग भी कंप्लीट कर रहा है। मोहम्मद इमरान जीरो रन पर आउट हो गया था, हुआ हो गया था। मोहम्मद जावेद देखिए उन्नीस बॉल पर ट्वेंटी एट रन अट्ठाईस रन, हसन जमील चार बॉल पर तीन रन, फहद बकर तेरह बॉल तेरह बॉल में बारह रन, बिलाल हमीद तीन बॉल पर सात रन, शहजाद सरवर सात बॉल पर पाँच रन, ठीक है। यहाँ पर भी एफ टी बॉलिंग पहले किया था, देखिए बॉलिंग परफॉर्मेंस पहले देख लेते हैं। देखिए बिलाल हमीद दो ओवर पर उन्नीस रन देकर कोई विकेट नहीं मिला था, आमिर शरीफ दो ओवर पर चौदह रन देकर एक विकेट, जहीद चीमा दो ओवर पर इक्कीस रन देकर एक विकेट, सुलेमान हकीमी दो ओवर पर पंद्रह रन देकर एक विकेट, जैन नकवी दो ओवर पर उनचालीस रन देकर जीरो विकेट, ठीक है, कोई विकेट नहीं मिला था। तो इसका बैटिंग परफॉर्मेंस देख लेते हैं इस टीम का। तो आमिर शरीफ दो ओवर दो और जैन नकवी ओपन किया था, आ, हर बार देखिए आमिर शरीफ जैन नकवी ओपन कर रहा है, तो लगभग तय है ये दोनों प्लेयर अगर खेलेगा लाइनअप पर आएगा तो दोनों ही ओपन करेगा, इस इसको आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है। तो बारह बॉल पर तीस रन, मोहम्मद इमरान देखिए चौबीस बॉल पर थर्टी सेवन रन, सैंतीस रन, महाज जावेद देखिए दो देखिए दो ओवर पर जीरो रन, दो बॉल खेलकर, बिलाल हमीद चौदह बॉल पर एक इकतीस रन, थर्टी वन, तो शहजाद सरवर कोई रन नहीं किया था, ठीक है। तो ये मैच भी आसानी से जीत लिया था एफ टी टीम। यहाँ पर भी देखिए ये एफ टी टीम पहले बैट बॉलिंग किया था, तो यहाँ पर देखिए बॉलिंग परफॉर्मेंस पहले देख लेते हैं, सॉरी पहले बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लेते हैं। बिलाल हमीद दो ओवर उन्नीस रन दो, दो विकेट, हमीद शरीफ दो ओवर चौबीस रन देकर एक विकेट, जाहिद चीमा दो ओवर इक्कीस रन दो विकेट, सुलेमान हकीमी दो ओवर सत्ताईस रन एक विकेट, जैन नगमी बहुत इंपॉर्टेंट है दो ओवर अठारह रन तीन विकेट। कैप्टन का पहला चॉइस हम लोगों का रहना चाहिए। उसका बैटिंग परफॉर्मेंस देख लेते हैं। देखिए आमिर शरीफ दस बॉल खेलकर सत्ताईस रन, नौ बॉल पर नौ रन, जैन नकवी, मोहम्मद इमरान चौदह बॉल बाईस, महज जावेद तीन चार तीन, हसन जमील बारह, जाहिद चीमा दो, कासिम मोहम्मद छः छः और शहजाद सरवर बारह। ठीक है, तो ये मैच हार गया था एफ टी टीम। यहाँ पर भी एफ टी टीम पहले बॉलिंग किया था, बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लेते हैं पहले। बिलाल हमीद दो ओवर अट्ठाईस रन एक विकेट, हमीद शरीफ कोई विकेट नहीं मिला, सुलेमान हकीमी दो विकेट, दो बॉल दो दो बॉल दो ओवर बॉल कर कर बारह रन देकर, जैन नकवी कोई विकेट नहीं मिला, मोहम्मद इमरान दो ओवर पर एक रन एक विकेट। ठीक है, बैटिंग परफॉर्मेंस देख लेते हैं, आसानी से विन कर लिया था दस ओवर ख़त्म होने से पहले ही। आमिर शरीफ देखिए उनसठ रन पच्चीस बॉल खोकर खेलकर, जैन नकवी इस बार फ्लॉप चला गया, मोहम्मद इमरान नौ बॉल पर चौदह रन, हसन जमील पंद्रह बॉल पर चौबीस रन, महास महास जावेद चार बॉल पर सात रन, बिलाल हमीद जीरो। ठीक है, यहाँ देखिए पहले एफ टी टीम बैटिंग किया था, आ, कितना रन बनाया था 173, देखिए 173। ठीक है, तो क्योंकि यहाँ पर आ, थोड़ी सी वीक टीम के साथ खेल हुआ था इसलिए इतना रन हुआ था, इसलिए चमक के नहीं, चमक जाने की कोई बात नहीं नहीं है, क्योंकि बोला मैं वो बार बार बोल रहा हूँ कि एम यू टीम का भी आ, थोड़ा थोड़ा प्लेयर अच्छा है, तो इसलिए आ, हम लोगों का कॉम्बिनेशन जो है वो पाँच छः बनाकर चलना होगा। ठीक है, तो देखिए आमिर शरीफ पहले नॉट आउट रहा था, पहले बैटिंग किया था, तो तेईस बॉल तेईस बॉल में चौवालीस रन, जैन नकवी देखिए आठ बॉल पर इक्कीस रन, और मोहम्मद इमरान, मोहम्मद इमरान बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है मोहम्मद इमरान, देखिए थर्टी बॉल तीस बॉल पर नाइन्टी सेवन, ठीक है, सत्तानवे रन। ठीक है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और इसका बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लेते हैं। देखिए बिलाल हमीद दो ओवर ग्यारह रन एक विकेट, मोहम्मद इमरान दो ओवर दो ओवर पर नौ रन एक विकेट, जैन नकवी देखिए दो ओवर सत्रह रन देकर एक विकेट और उसकी किसी को भी विकेट नहीं मिला। ठीक है, तो ये था स्कोर कार्ड, आप लोगों का अच्छे से समझ में आ गया है। स्कोर कार्ड देखकर देखकर प्लेयर के बारे में थोड़ी जानकारी भी आ गया है, तो टीम बनाने में आप लोगों का उम्मीद है कि हेल्प मिलेगा। तो देखिए F T versus M U का जो खेल आज होगा उसका हम लोग टीम कॉम्बिनेशन क्या हो सकता है चलिए देख लेते हैं Dream11 पर। तो उससे पहले मैं और एक बार बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब पर जो मेरा सॉरी GL Master जो यूट्यूब चैनल मेरा देख रहे हो वो चैनल आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद घंटी को दबा दीजिएगा और लाइक तो बनता है, हर एक वीडियो में आप लोग लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट में जो है बता दीजिएगा कोई प्रॉब्लम अगर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कोई क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। और मेरा तो मैं बोल रहा हूँ कि मेरा हिंदी तो अच्छा नहीं है, बार बार मैं बोल रहा हूँ, मेरे को माफ़ी माफ़ कर देना क्योंकि मैं हिंदी ज़्यादा नहीं मैं बोल पाता। तो कोशिश कर रहा हूँ हम आप लोगों के लिए थोड़ा थोड़ा करके उम्मीद है कि फ्यूचर में हो जाएगा। और मेरा जो भी Telegram चैनल है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप लोग आराम से Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वो लिंक लिंक को जाकर, ठीक है। तो चलिए कॉम्बिनेशन बना बना लेंगे। कॉम्बिनेशन में देख लीजिए क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है। पहले देखिए एस पेरेरा है, एच तसर है, एच हुमायूं है। तो हम लोग पहले बैटिंग में जा देख लेंगे। बैटिंग में देखिए इमरान मोहम्मद, ठीक है, जो 37 बॉल पर 90 रन किया था, तो इसको तो लेना ही पड़ेगा। वन डाउन पर बार बार आ रहा था, हाँ, बॉल बैटिंग कर रहा था। उसके बाद बोले ऑलराउंडर सेक्शन में पहले हम चल जा चले जाते हैं। मोहम्मद इमरान यहाँ भी है और आई मोहम्मद सॉरी इमरान मोहम्मद, ठीक है, मोहम्मद इमरान, दो प्लेयर एक ही है तो इसलिए मैं हम लोग मेरे को देखना पड़ेगा, ठीक है, एक बार देख लेता हूँ। हाँ फ्रेंड्स, जो ऑलराउंडर पे मोहम्मद इमरान है वो वही इमरान मोहम्मद इमरान है जो थर्टी सेवन पर थर्टी सेवन बॉल पर नाइन्टी रन बनाया था, ठीक है। तो ये जो मोहम्मद इमरान इमरान मोहम्मद है वो कौन है, मेरे को स्टैट्स थोड़ा देखना पड़ेगा, तो अभी मैं नहीं इसको लेना ले रहा हूँ। तो उसके बाद ये शरीफ देखिए ओपन कर रहा था, इसके बाद असीम अली है और यहाँ पर जैन नकवी। देखिए सिलेक्शन परसेंट कितना कम है, कितना, देखिए ओनली थर्टीन परसेंट, देखिए तो इसलिए इसको तो कैप्टन बनाना ही चाहिए, ओके। आंख बंद कर कैप्टन बना दीजिएगा अगर लाइनअप पर आएगा तो, ठीक है, क्योंकि वो ओपन कर रहा है और दो ओवर्स कम्प्लीटली बॉलिंग भी कर रहा है, करेगा, तो इसलिए कोई डाउट नहीं है, जैन नकवी को आप लोग कैप्टन बनाकर चलेंगे, ठीक है। उसके बाद और कोई इधर अभी तक कोई इम्पोर्टेंट प्लेयर नहीं है। और यहाँ पर ज्ञानन सिल्वा, ज्ञान सिल्वा भी दो ओवर बॉल कर रहा था, हम लोग देखे थे। जैन जैद चीमा देखिए, जैद चीमा देखिए वो भी दो ओवर कम्प्लीटली बॉलिंग करेगा। उसके बाद बसील हमीद, बिलाल हमीद सॉरी, तो यहाँ पर बिलाल हमीद भी बॉलिंग करेगा दो ओवर्स कम्प्लीटली। और इसके बाद मैं यहाँ पर सिहान पेरेरा भी ओपन कर रहा था शायद, और फर्स्ट डाउन, फर्स्ट डाउन और सेकंड डाउन में भी आ रहा था। तो यहाँ पर एस, एस पेरेरा को भी लेके चलेंगे हम लोग। उसके बाद एस अमजद, ठीक है, शोएब अमजद और एस जयासेकरा, इसको लेंगे हम लोग। उसके बाद और दो प्लेयर हम लोग को बाँचता है, रहते हैं, तो इमरान मोहम्मद अभी लेकर चल रहे हैं और यहाँ सुरेश को तो स्टैट देखना पड़ेगा इसका, और यहाँ पर कोई नहीं है अभी तक, इसको ही लेने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए मेरा जो टीम है, यह ये टीम है, ये जो टीम है, ठीक है, यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन आप लोग तो ऑफ कोर्स यहाँ पर जैन नकवी को बनाकर चलिए चलेगा, ठीक है, चलिएगा। और वाइस कैप्टन जो है शरीफ भी दे सकते हो, और नहीं तो यहाँ पर इमरान मोहम्मद को भी दे के जा सकते हो, ठीक है। ये टीम सेव करके रख लीजिएगा, ये जो टीम है ये टीम सेव करके लग रख लीजिएगा। और लाइन अप और टॉस हो जाने के बाद मैं टीम प्रोवाइड कर दूंगा मेरा Telegram channel GL master Telegram channel पर, तो आप लोग एक्टिव रहेंगे। और मेरा वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब मस्ट कर, करना। तो अभी तक वीडियो मैं यहाँ पर ख़त्म कर रहा हूँ, नेक्स्ट वीडियो पर तो देखा जाएगा, ठीक है।